Rahulgandhi को यादव ने लिखा पत्र, कहा मध्य प्रदेश का नेतृत्व बदले। कांग्रेस पूर्व प्रदेश अध्यक्ष दामोदर यादव ने jitupatwari से मांगा इस्तीफा। चुनाव आयोग के खिलाफ घोषित आंदोलन को ओबीसी फ्रंट ने लिया वापस। एग्जिट पोल आते ही चुनाव आयोग पर संदेश व्यक्त करने वाले ओबीसी भी फ्रंट संगठन के प्रमुख दामोदर सिंह यादव कल पत्रकार वार्ता कर चुनाव आयोग के खिलाफ प्रदेश व्यापी आंदोलन करने की चेतावनी देते हुए 5 जून 2024 को भोपाल एवं दतिया में जगह जगह चुनाव आयोग के पुतले जलाने का ऐलान किया था। आज प्रेस विज्ञप्ति और वीडियो संदेश के माध्यम से यादव ने आंदोलन वापस लेते हुए अपने कार्यकर्ताओं में शांति की अपील करते हुए कहा कि हमारा संदेश गलत साबित हुआ और चुनाव आयोग ने निष्पक्ष गिनती कराई, इसलिए अब किसी प्रकार का आंदोलन ना करे।
नमस्कार साथियों, आप सभी को प्रणाम करता हूँ और निश्चित रूप से लोकतंत्र का एक तरह से बड़ा महोत्सव है आज, क्योंकि आम चुनाव के रिजल्ट आए हैं। अ, कल मैंने पत्रकार वार्ता की थी, इसलिए यह मेरा संदेश विशेष तौर पे हमारे सभी पत्रकार साथियों के, सम्मानीय पत्रकार साथियों के लिए है। साथियों, जैसा कल मैंने घोषणा किया था कि जिस तरह के एग्जिट पोल दिखा रहे हैं, अगर वैसे ही परिणाम आते हैं तो हम ये मानेंगे कि चुनाव आयोग ने गड़बड़ी की है। और चुनाव आयोग पर शंका होने के बहुत सारे आधार उन्होंने दिए थे, जैसे कि वोटिंग प्रतिशत बहुत दिन बाद रिलीज करना, मोदी जी के नफरती भाषणों पर भी उनको बैन ना करना, अ, सूरत के चुनाव का परिणाम उसको निर्विरोध घोषित करना, या बहुत सारी ऐसी स्थितियाँ थी जिससे लग रहा था कि चुनाव आयोग गड़बड़ करने के मूड में है। लेकिन आज जब परिणाम आया तो निश्चित रूप से ये बात स्पष्ट हो गई कि चुनाव आयोग ने किसी भी प्रकार की कोई गड़बड़ियाँ नहीं की हैं। इस वीडियो संदेश के माध्यम से दो बातें मैं कहना चाहता हूँ। पहली बात तो चुनाव आयोग को धन्यवाद दूँगा और मुझे गर्व है और आप सबको भी धन्यवाद दूँगा कि हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ, हमारा संविधान सुरक्षित है, इतना कमजोर नहीं है कि उसको इतनी आसानी से खत्म किया जा सके। ये विश्वास फिर से जगा है। दूसरी बात एक और बड़ी स्पष्ट तौर पर कहना चाहता हूँ कि जो आंदोलन की हमने घोषणा की थी कि अगर यही एग्जिट पोल के परिणाम में बदलते हैं तो हम निर्वाचन आयोग के समक्ष उनका पुतला दहन करेंगे, पूरे प्रदेश में आंदोलन चलाएँगे। मैं अपने सभी साथियों, कार्यकर्ता जिनके सैकड़ों लोगों के फोन आ रहे हैं, उन सबसे भी कहना चाहता हूँ कि वो आंदोलन वापस लेने का निर्णय लिया गया है, क्योंकि चुनाव आयोग ने किसी प्रकार की गड़बड़ियाँ नहीं की। एक बात जरूर कहूँगा इसी संदेश के माध्यम से, मैंने Rahulgandhi जी को अभी-अभी एक चिट्ठी लिखी है और मेल भी उनको कर रहा हूँ। मैं ऐसा मानता हूँ कि मध्य प्रदेश में जो चुनाव कांग्रेस पार्टी लड़ रही थी तो लड़ ही नहीं रही थी, और पीसीसी चीफ आदरणीय jitupatwari जी, जो आप मेरे मित्र हैं पुराने, मैं कहूंगा कि आपको इस्तीफा दे देना चाहिए। पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष कांग्रेस का होने के नाते दामोदर यादव ये कह रहा है, पिछड़ा वर्ग का पूर्व वर्किंग प्रेसिडेंट होने के नाते ओबीसी का दामोदर यादव ये कह रहा है, मैंने आठ साल कांग्रेस को दिए, लेकिन इस चुनाव में मैंने कांग्रेस का साथ देने का काम किया और हमारे अंबेडकरवादी सभी साथियों ने, आरक्षण समर्थक सभी साथियों ने, किसानों नौजवानों की चिंता करने वाले सभी साथियों ने कांग्रेस का साथ दिया। लेकिन आप लोगों की निष्क्रियता के कारण सारी की सारी सीटें हार गईं। आदरणीय दिग्विजय सिंह जी, आदरणीय कमलनाथ जी को राहुल जी मार्गदर्शन मंडल में रख लें और jitupatwari जी को तत्काल इस्तीफा देना चाहिए। और मैं तो आदरणीय Rahulgandhi जी से कहूंगा, अगर वास्तव में कुछ करना चाहते हो, संविधान को बचाना चाहते हो, तो मध्य प्रदेश के अंदर आपको पूरा नेतृत्व तत्काल प्रभाव से परिवर्तन कर देना चाहिए। ये बहुत आवश्यक है। मुझे उम्मीद है कि भले ही 50-60 सीटों का, 30-40 सीटों का अंतर हो इंडिया गठबंधन के और एनडीए गठबंधन के बीच में, लेकिन संविधान प्रेमी जो लोग हैं और जो भय का प्रतिकार करना चाहते हैं, चाहे वो नीतीश कुमार जी हों, चाहे चंद्रबाबू नायडू जी हों, ये सारे लोग मोदी जी की सरकार को रोकने के लिए इंडिया गठबंधन का साथ देंगे और इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी। मैं अखिलेश यादव जी को भी बधाई दूंगा, ममता बनर्जी के जी का और अखिलेश जी के बहुत अच्छा परिणाम निकल के आए हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक बात और कहूंगा, इस चुनाव में जो बहुत ही जिससे मैं प्रसन्न हूं, वो दो परिणाम ऐसे आए हैं। एक तो भाई चंद्रशेखर आजाद जी जीते हैं और वो भी बिना किसी बड़े दल के सहारे के खुद की पार्टी पे जीते हैं, और दूसरे जो बांसवाड़ा में राजकुमार रात जो आदिवासी चेहरा है और आदिवासी भाइयों की पार्टी से जीते हैं, मैं उनको भी बहुत सारी बधाई दूंगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि एक आदिवासी नेता और एक दलित नेता और पिछड़े वर्ग के हम सब साथी मिलके इस देश प्रदेश के अंदर एक परिवर्तन की क्रांति लाके सकारात्मक रूप में समाज के हर वर्ग के लिए काम करने का काम करेंगे। इस चुनाव के जो परिणाम आए हैं, मैं पुनः कहूंगा कि जो चुनाव आयोग के प्रति शंका थी उसको समाप्त करते हुए हम अपने आंदोलनों को वापस लेते हैं। लेकिन jitupatwari जी से मैं इस्तीफा मांग रहा हूं स्पष्ट तौर पर। अगर आप 10 सीटें भी लाते तो 20 सीट का नुकसान होता, 10 कांग्रेस की बढ़ती, इंडिया गठबंधन की बढ़ती और 10 सीटें मोदी जी की और कम हो जाती, तो इंडिया गठबंधन को सरकार बनाना और आसान हो जाता। अगर राजस्थान में ये परिणाम आ सकता है, गुजरात में भी कांग्रेस इतनी फाइट कर सकती है, तो मध्य प्रदेश में क्यों नहीं। ऐसे मैं Rahulgandhi जी से कहूंगा कि जरूर परिवर्तन लाना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबको प्रणाम।